मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। युवावस्था में ये मेरा सौभाग्य था और मेरी खुशकिस्मती थी कि मुझे कुछ संतों, दरवेशों और फकीरों का संसर्ग प्राप्त हुआ। उनके संसर्ग ने एक तरह से मुझे अपने गुरुदेव के चरणों में शरणागत होने के लिए तैयार कर दिया। मैंने हर एक संत से कुछ मूल्यवान सबक सीखे। मुझे याद है एक संत जिन्होंने मुझ पर असीम कृपा की। वे मुझसे बार बार कहते, हे प्रिय, यदि तुम साधक बनना चाहते हो तो तुम आज्ञाकारी बनो। यहाँ मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि ये बात अपने गुरु की शरण में जाने से पहले की है। मुझे खेद के साथ कहना पड़ रहा है कि उन दिनों मेरा स्वभाव बहुत ही अलग था। मेरे लिए आज्ञाकारी बनना आसान नहीं था। मैं हर बात जो मुझे मंजूर नहीं होती थी उस पर मैं बहस करता था। मुझे वाद विवाद करने की आदत थी। हर बात को आसानी से स्वीकार करना मेरे लिए मुश्किल काम था। मेरे प्यारे भाई और बहनों, लेकिन संत की बात सुनकर मैं विचार करने लगा, परंतु मैंने भी ठान लिया कि साधक की राह पर ही चलना है और इसलिए मैं आज्ञाकारी बनूंगा, चाहे ये काम कितना ही मुश्किल क्यों न हो। कुछ दिनों की कश्मकश के बाद मैंने सोच लिया कि मैं उस संत की बात मानूंगा। मैं उनसे मिलने गया। मैंने उनके चरणों में बैठकर कहा, मैं आज्ञाकारी बनने के लिए तैयार हूँ। संत ने मुस्कुराकर कहा, अच्छा, क्या मैं तुम्हारी परीक्षा ले सकता हूँ? मैंने उत्तर दिया, मैं इसके लिए तैयार हूँ। मैं आपकी हर बात मानने के लिए तैयार हूँ। सच बताऊं, वह परीक्षा बड़ी कठिन थी। यदि मैं आपको उसके बारे में बताऊं तो आपको आश्चर्य होगा और आप कहेंगे, दादाजी ये तो बहुत ही आसान और सरल काम है, आपको ये काम मुश्किल क्यों लगा? आसान और कठिन, ये दोनों रिलेटिव टर्म्स हैं। कुछ बातें एक व्यक्ति के लिए सहज और दूसरे व्यक्ति के लिए कठिन होती हैं। जैसे माँ है, उसके लिए सुबह जल्दी उठना, अपने परिवार वालों को गर्म प्याला चाय या कॉफी का देना, सबके नाश्ते का प्रबंध करना, घर की सफाई करना, कपड़े धोना, ये सारी बातें कितनी सहज हैं। पर मैं कई सफल पर मैं कई सफल पुरुषों को जानता हूँ जिन्हें एक कप चाय बनाना असंभव लगता है। अब जो काम उनके पत्नियों के लिए सरल और सहज है, वो उन पुरुषों के लिए पहाड़ जैसे मुश्किल क्यों है? खैर, आज्ञाकारी होने की राह पर संत ने जो परीक्षा मेरे सामने रखी थी वह मेरे लिए असंभव थी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, संत का एक शिष्य था। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं उससे जाकर यह कहूं कि वह जो कर रहा है वह गलत है, इसलिए उसे स्वयं को बदलना होगा। अब वह आदमी मुझसे आयु में बड़ा था। मैं भला उसके पास जाकर उसके मुंह पर कैसे कहता कि तुम्हारी बातों से संत नाराज हैं। मैं तो पीछे हट गया। I shrank from this task. मेरी हिम्मत और मेरा प्रण दोनों बुरी तरह से विफल हो गए। क्या आज्ञा की राह पर चलना इतना कठिन था? मेरे प्यारे भाई और बहनों, चूंकि मैंने संत से कहा था कि मैं आज्ञा की राह पर चलूंगा और मैं अपनी बात से मुकरना नहीं चाहता था, मेरे मन में संघर्ष हो रहा था, पर मैंने पक्का इरादा किया और उस व्यक्ति के घर की ओर चल पड़ा चल पड़ा। उस व्यक्ति के घर तक का फासला तय करना मेरे जीवन की सबसे लंबी और कठिन यात्रा थी। हर एक कदम जो मैं बढ़ा रहा था वो मुझे मानसिक रूप से दो कदम पीछे धकेल रहा था। जैसे ही मैं उसके घर के पास पहुंचा, मेरी हिचकिचाहट और बढ़ गई, लेकिन शारीरिक रूप से तो मैंने वो फासला जल्दी तय कर लिया। मैंने उसके घर के द्वार पर दस्तक दी। मेरे हाथ कांप रहे थे। द्वार खुला और मेरा सामना उसकी मां से हुआ। मैंने नम्रता से उन्हें प्रणाम किया तथा उनके बेटे के बारे में पूछा। मां ने स्वागत करते हुए कहा, बेटा जशन, आओ आओ, कितने दिनों से तुम्हें देखा ही नहीं।
जहाँ तक मेरे बेटे की बात है तो आज तुम उससे नहीं मिल पाओगे, क्योंकि वह कल शाम ही शिकारपुर चला गया है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं बता नहीं सकता कि यह सुनकर मैं कितना खुश था। मानो मेरे कंधों से कोई भारी बोझ हट गया हो। मैंने मन ही मन कहा, हे प्रभु चलो, कुछ समय के लिए तो तुमने मुझे बचा लिया। राखा एक हमारा स्वामी, सगल घटा का अंतर्यामी। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, उसके बाद मैं कुछ देर तक उस व्यक्ति के माताजी से बातें करके संत के पास लौट गया और कहा, आपने मुझे जिस व्यक्ति के पास जाने को कहा, मैं उसके पास गया था, पर वह कल ही शिकारपुर चला गया। फिर थोड़ा रुककर अपनी अरुचि को छिपाते हुए मैंने धीमे स्वर में कहा, कल जब वह लौटेगा तो मैं जाकर उसे आपका संदेश दे आऊंगा। संत ने कहा, इसकी कोई जरूरत नहीं है, अब मैं तुम्हें कोई और काम सौंपना चाहता हूँ। उन्होंने मुझे दूसरा काम दिया जिसे मैंने बखूबी पूरा कर दिखाया। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं बच गया। बस मैं इतना जानता हूँ कि उस व्यक्ति के घर तक का फैसला कितना कठिन और दुखदाई था। मुझे लग रहा था मानो मेरी टांगों पर किसी ने भारी वजनदार चीज बांध दी है, जिससे मेरे लिए चलना असंभव हो गया था। आपको यह बात बहुत साधारण लग रही होगी, लेकिन मैं आपको कैसे समझाऊं को मैं कैसे उस कार्य से मुंह मोड़ना चाह रहा था। यह घटना तो मानो एक पैटर्न बन गई। ऐसे कई कठिन कार्यों की जो संत मुझे करने को कहते थे, उस समय मुझे हर कार्य करना कठिन तथा असंभव लगता था। एक बार उन्होंने कहा, मैं चाहता हूं कि तुम अमुक प्रेस में जाओ, वे संतों के जीवन चरित्र पर यह सीरीज जो मैं पढ़ रहा हूं उसका अगला एडिशन निकाल रहा है। तुम जाकर उनसे कहो मेहरबानी करके वे अच्छी क्वालिटी का पेपर उपयोग करें तथा प्रिंट साइज बढ़ा रखें। मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब मैंने ये सुना तो अवाक रह गया। उसके बाद मैं कॉलेज गया। मैंने सोचा प्रिंटिंग और पब्लिशिंग के बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लूं।
उन दिनों सब कुछ लोग अपने हाथों से करते थे, कंप्यूटर्स तो नहीं। लेकिन मैं न किसी प्रेस को जानता था और ना ही किसी पब्लिशर को। भला एक अनजान युवा छात्र किसी जानी मानी प्रेस में जाकर प्रिंटर को यह कैसे कह सकता है कि उन्हें अपना काम कैसे करना चाहिए। लेकिन मैंने जो आज्ञा का पालन करने का प्रण किया था उस पर दृढ़ रहा। मैं प्रेस के ओर चल पड़ा। वहां पहुंचकर मैंने मैनेजर से मिलने की इच्छा जाहिर की। मुझे ऑफिस में बैठने को कहा गया। मेरे प्यारे भाई और बहनों, मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और मेरे हाथ कांप रहे थे, ये सोचकर कि मैं ये क्या करने जा रहा हूँ। मैं कल्पना कर रहा था कि मेरा सुझाव सुनकर मैनेजर भड़क देगा जाएगा और मुझे खरी खोटी सुनाकर कहेगा, वो है दरवाजा, जाओ जाओ अपना काम करो। शायद ये आज्ञाकारी होने की परीक्षा मुझे अपमान सहने का सबक सिखाने के लिए है। थोड़ी देर बाद मैनेजर आया और अपनी कुर्सी पर बैठते हुए बड़ी प्रसन्नता से बोला, कहो युवक, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? मैंने मन ही मन कहा, मैं जो उससे कहने जा रहा हूँ उसे सुनकर इसकी सारी प्रसन्नता छू हो जाएगी। फिर मैंने थोड़ा हिचक कर कहा, वास्तव में बात ये है कि आप संतों के जीवन पर जो सीरीज है उसका अगला एडिशन निकाल रहे हैं। इस पर मैनेजर ने तुरंत कहा, हाँ हाँ, हमारा नया एडिशन ये लो, उसकी नई पुस्तक अभी अभी प्रेस से आई है, क्या तुम इस पर एक नजर डालना चाहोगे? मैंने हकला कर कहा, आपके कहने का मतलब है कि किताब पहले से ही छप चुके हैं? हाँ बिल्कुल, उसने प्रसन्नता से उत्तर दिया। अब की बार हमारी यह पुस्तक समय से पहले ही छप गई है और कृपया आप एक कॉपी रख लो। ये जानकर मुझे खुशी हो रही है कि तुम जैसे नौजवान हमारे सीरीज में रुचि दिखा रहे हैं। मेरे प्यारे भाई और बहनों, मैंने राहत की सांस ली। मुझे तो लग रहा था मैं अभी गिर पड़ूंगा। किताब छप चुकी थी।
और अब उसे पेपर की क्वालिटी या प्रिंटिंग के बारे में कुछ कहने का कोई मतलब ही नहीं, नहीं था। मैंने उसे किताब की एक कॉपी देने के लिए आभार माना और तुरंत प्रेस से निकल पड़ा। मैंने मन ही मन प्रभु का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, हे प्रभु, आपने मुझे बचा लिया। आपकी कृपा के बिना तो मैं आज्ञा पालन की राह पर एक कदम तक नहीं बढ़ा सकता था। प्रभु, मेरो इत उत सहाय। मेरे प्यारे भाई और बहनों, उसके बाद मैं संत के पास गया और उन्हें प्रेस में हुई सारी बात बताई। मैंने आतुर होकर पूछा, ऐसी हालत में मुझे क्या करना चाहिए था? क्या किताबें छपने के बावजूद मुझे आपका सुझाव उन्हें देना चाहिए था? यह सुनकर संत प्यार से मुस्कुराए और मुझे अपने पास बिठाकर कहा, मेरे बालक, तुम बहुत सोचते हो, तुम हर बात दिल, दिल से लगा लेते हो। All you needed to do you have done. तुम्हें जो करना चाहिए था वही तुमने किया। तुमने आंखें बंद करके मेरी आज्ञा का पालन किया। मैंने तुम्हें जो करने को कहा था वह केवल तुम्हारे अहंकार, तुम्हारे अभिमान को नष्ट करने के लिए, न उससे अधिक कुछ और न उससे कुछ कम। पर तुम इस परीक्षा में सफल रहे। तुमने वो सारी बातें की जो तुम्हें अच्छी नहीं लग रही थी। तुमने अपने मन की एक नहीं चलने दी। This is all I expected of you. मैं बस यही देखना चाहता था। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज जब उन दिनों को मुड़कर देखता हूँ तो मेरा दिल भगवान के प्रति आभार से भर उठता है, क्योंकि उन्होंने मुझे उस संत की बात मानने की प्रेरणा दी। इतना ही नहीं, भगवान ने मुझे हर अशुभ घटना से भी बचाया। जैसे जैसे मैं आयु में बढ़ने लगा, मैं अक्सर इस घटना के बारे में सोचकर स्वयं से कहता, यदि आज मुझे वो सब करना पड़े तो मैं तुरंत कर लूंगा, बिना किसी हिचकचाहट के। मेरे प्यारे भाई और बहनों, अब मैं देख रहा हूँ कि समय समाप्त हो रहा है, इसलिए आज बस यहीं तक, शेष कल। ओम शांति शांति शांति।